एक इंग्लिश ओफिजर चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की लोकल लैंग्वेज सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लैंग्वेज सिखाएगी प्रॉल्म दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं हमारी स्टोरी स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड पर बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी कवर्मेंट जॉब करना था तो उनके एजुकेशन के लिए उन्हें रिमोट सी कंट्री में भेज दिया जाता था यहाँ पर वो सर्व करते थे जब वापस आ है उसे विलकम करने के लिए हुआ था जॉँन को फिरों उसका ऑफिजयर के पास लेकर आता है है और हैंडि बहुत सारे सालों से रहे रहा है हैंडि उससे बुछता है कि तुम्हारे पास इतने सारे option थे तुम यही क्यों आए John ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अपने फादर की vision वो खुद complete करना चाहता है Henry उसे कहता है कि success हो नहीं पाएगा यहाँ के लोग बहुत ही अलग है इनने education देकर कोई भी फादा नहीं क्या local लोगों के tribe के head से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया Henry John से कहता है कि जो भी कहेंगे यह तुम्हें सब कुछ करना पड़ेगा वहाँ बहुत जाने पर उसे drink देते John drink नहीं करता पर यह उन लोगों का disrespect होगा तो इसी वज़े से John को drink करना पड़ता है यह drink एक बहुती beautiful लड़ की लेकर आई थी इसका नाम है Salima जो हमारी और एक main character है John में उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा drink किया और इसके बास Salima अपने friends के साथ नाच रही थी सब लोग फिर request करते यह John भी उन्हें कुछ perform करकर दिखा है वो एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद ने आई फिर उसे pick up करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किया सब लोग इस पर बहुत असे है उस आदमी का नाम में बदन सा है अगली सुबा John ने जो भी किया इसे हो बहुत ही embarrassed था आज Henry अपने साथ सलीमा को लेकर आया था उसे कहता है कि यह तुमारी wife की तरह सारे काम करेगी John को कुछ भी समझ नहीं आता तो उसे समझाता है यहाँ की local language समझना बहुत important है और यही सिखने के लिए सलीमा तुमें help करेगी तुम उसके साथ intimate होगे और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता आ रहा है John को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानता नहीं वो यह सब नहीं कर सकता हेंडरी ने कहा हम सलीमा को फोर्स नहीं करें उसने भी तुमें चुना है हेंडरी अब जॉन को फोर्स करने लग गया था तो जॉन मान गया पर वो गहता है कि मैं उसके साथ intimate नहीं होगा हेंडरी को इस पर गुसा आ किया और वहाँ से चला जाता है जॉन ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आ किया इनकी एरिया के बॉर्डर में कुछ चैनीज लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ फाइट हुए लोकल लोगों ने चैनीज लोग को तो मार डाला पर अबॉर्डर थे कि उन चैनीज लोग के सर तोड़ कर ले आये जाए जॉन ने काम बिलनसाई को देता है पर बिलनसाई ने मंकी के हेड लाये थे जॉन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्ते है जॉन यहाँ न्यू है और उसे कोई भी सिरेसली लेता नहीं उसे इसके बार में कुछ करना पड़ेगा वो जब घर पर आया तो जॉन के शेफ ने एक लड़का लाया हुआ था उसे गहता है कि मेरे नेफ्यू है यह तुम्हारे साथ इंटिमेट हो सकता है जॉन सलीमा के साथ इंटिमेट नहीं होता तो शेफ को लग रहा था कि यह है जॉन को इस पर गुस्सा आजाता है उसने कहा कि यह सब नहीं चलेगा उसने गुस्से में सलीमा को भी फायर कर दिया सलीमा भी गुस्से में बाहर निकल गे शेप जॉन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वो बहुत ही अगली है उसका मजा गुडाएंगे जॉन भी फिर सलीमा के पीछे पीछे गया वो कहता है हमारी कंट्री में ऐसा होता नहीं मैं इसे किसी के साथ इंटिमेट नहीं हो सकता उसे सौरी कहता है और फिर से लैंग में सिगना ट्राय करना चाता है सलीमा भी मान की नेक सिन में हम देखते हैं कि जॉन कुछ काम के लिए हेंरी के घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइफ एजी से मिलता है एजी उसे पुछती है तुमारी स्लीपिंग डिशनरी कैसी है सलीमा के प्रोफेशन को स्लीपिंग डिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उसे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता यहाँ की tradition है तू उसने उसे accept कर लिया था रात में जॉन और सलीमा एक ही रूम में अलग-अलग बेड़ पर सोए सलीमा जॉन से पुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ intimate नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी experience नहीं होगा जॉन मजाग में गहता है कि मैं ज़रा classes कर लूँगा जॉन उसे बुछता है कि तुमने मुझे choose क्यों किया सलीमा गहती है पाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से local लोगों से मिलने के लिए जॉन गया हुआ था वो अभी भी उसके कोई भी बात मान नहीं रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था और balance आए को इसमें कोई भी point नजर नहीं आता जॉन उसे गहता है कि मैंने सुना कि तुम underwater बहुत time तक रह सकते हो तो उसके champion हो balance आए कहता है कि हाँ तो जॉन उसके साथ अब competition करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही excited हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े time बात balance आए उपर आ गया और जॉन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो एक game जीच चुका था पर उसके पास oxygen cylinder है यहां के लोगों को oxygen cylinder के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते है जॉन ने balance आए को हराया तो उसके सारी बाते मानने लग जाते है आज राज सलीमा जॉन को children के book से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा का रही थी जॉन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाया करते थे सलीमा कहती है मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तब यह उनकी date हो गई थी यही language सिखते सिखते है उसे हाथ, नेक, इन सारे body organs के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को touch करने लग गए और फिर intimate हो जाते है इसके बाद यह बार-बार intimate होने लग गए एक रात intimate होने के बाद सलीमा यहाँ से जा रही थी जॉन कहता है मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है कि हमारी tradition है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं चाहते है अगली रात हेंडरी ने जॉन को अपनी घरबर बुलाया था हेंडरी के बेटी अपना education कम्प्लीट करकर इंगलंड से वापस आई थी ये सब एक साथ dinner कर रहे थे हेंडरी के बेटी का नाम है सिसिल सिसिल इंगलंड में यही के लोकल लोकों पर research कर रही थी वो बातों-बातों में कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीब से tradition हुआ करते थे कोई new officer है तो लाइंवेश सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती थी सिसिल को पता नहीं था कि आज भी यही tradition चल रही है सिसिल वंडर करती है कि उन दोनों में यह कोई भी feelings develop होगी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी feelings develop होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक tradition है जान कहता है कि उन दोनों में feelings develop हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को यह बात बहुत ही गलत लगती है जान घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अरली दिन जान और सिसिल एक साथ थे हैं सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी तो इसी रिसर्च के लिए जान उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया। अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आया। एक डेंजरेस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी। यह एक्चुल में हो कहा रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है। उसके साथ बोलंस आय और सलीमा भी थी। जाने से पहले एज़ी उसके पास आयी। वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए। जान को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो एज़ी कहती है यह जल्दी से इसके लिए हा कहे दो वो अन्ना तुम्हारे हाद से हो चली जाएगी। जान ने रात में सलीमा से बात की उसे बुशता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और भी ऑफिसर्स थे सलीमा कहती कि हाँ जान ने जिस तरीके से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुशा थी उसे कहती है तुम भी बाकियों क तरह ही हो जॉन उसे पुछता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलिमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जॉन समझ गया कि उस पर हो गुष्सा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्वे चालेता है ये दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते है उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जॉन समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यहीं लोग होंगे वो जब वापस आये तो सलीमा भी बिमार पढ़ चुकी थी जॉन ने इ जहीरा इस सलीमा ने भी खाया था पर इस लोग पोईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही डेंजरस है अगर उन्हें इसके बारे में पता चलेगा तो सार लोग को मार डालेंगे बोलन साय जोन से भुषता है कि क्या मुझे इन्हें सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जोन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जोन ने रेलाइस किया कि सलीमा भी मार थी तो उसके इसा फेलिडों से बीना जी नी सकता उसे सब बात कहे देता है उस दो उससे मैरेज की लिए just किया सलीमा गाती है हमें कोई भी अलाऊड नहीं गरेगा यह बहुत ही हार्ड होगा जौन कहता है कि गवर्मेंट को डिस्रिसपेक्ट होगी। जॉन सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे का कि सलीमा तुम्हारी पास थी अब तुम आगे बढ़ो हेंड्री उसे एक ओफर देता है कहता है तुम अब फिर से इंगलन जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तो फिर बोलन साय के फादर सलीमा को request करते है सलीमा मानती नहीं तो उसे cage में डाल दिया गया था जॉन भागते भागते उसके पास आया सलीमा उसे कहती है मैंने तुमसे कहा था ये सब possible नहीं हिन्री सलीमा और जॉन को last chance देता है अगर भाणे नहीं तो इन दोनों को jail में डाल दिया जाएगा सलीमा जॉन को jail में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलोंगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते है कि directly एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से भूशती है या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने फिर जे डिसाइड किया क्यों उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने बर इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इन्हें मुवी दिखाए जाती है पर इन सब लोगों में जॉन से इप सलीमा को धून रहा था ये बात सेसिल ने नोटिस किये वो जॉन के साथ रात में इंटिमेट होना चाहती थी पर इस थौट को शेक नहीं कर पाती उससे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी लाइफ में खुश है सिसल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लीपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल जॉन ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लीपिंग डिशनरी को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुसा है उसने नेविल को धमकी दी कि अगर तुमने फेसे उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुमारा प्राइवेट पार्ट काट देगी सिसिल और जॉन जब से यहाँ है उसने एज़ी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौक लगा अब वो सलीमा से मिलना चाता था अबने शेफ से बात करता है कि हमारी मीटिंग अरेंज करवाओ शेफ ने औरेड़ी सलीमा से बात की थी और सलीमा जॉन से कुछ भी बात नहीं करना चाती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाय जाता है जॉन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलिमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जौन कहता कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जौन को कंफरंट किया तो उससे सब को समझ में आ गया एजी कहती है मेरे हस्बंड हेंडरी की पे एक स्लीबिंग डिशनोरी थी और अपने बेटे के साथ टाइम स्पेंट करने लग गया था ये बात जब बोलन साय को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके घर पर भोश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब ये इंसिडेंट बहुत ही सीरियस है हेंडरी कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुमारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन कहता है अगर तुमारी ऐसे ही और कोई रॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हेंडरी ने कहा यही सही होता ये बोलते होए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेंडरी की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बोलन साय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोस में जॉन को बोलन साय को डेट की सजा दिनी पड़ी वो अगली दिन बोलन साय को हैंक करने वाले थे पर बोलन साय नहीं एक बार जॉन की जान बचाई थी रात में जाकर उसे चुड़ा रेता है कहता है यहाँ से दूर भाग जाओ रात में सलीमा भी उसे मिलने के ला आई जौन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहाँ से हमें भाग जाना पड़ेगा इन्होंने भागने के लिए एक date decide की हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेविल के पास जाने के लिए के लिए एज उसकी स्लिपिंग डिक्शनरी उसे ब्लैकमेल कर रही थी कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं प्रेग्नन्ट हो वो आज बहुत ही खुश थी और जॉन बहुत ही ज़ादा कन्फियूस्ट हो कया कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेविल अकेले थे तो नेविल सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेविल को बहुत मारा फाइनली वहां के शेव की मदद से वो नेविल को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेविल उसे बहुत मार था और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सिसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं चा सकता पर यह सब बात सिसिल को पता चल गई यह लेटर वो पढ़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा कि मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोईस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पूरी तरीके से मुझसे प्यार नहीं करता सिजिल होफ फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गई जौन उनकी जगा पर लेट भोचता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेफ फ्रेंड जौन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके murder के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था उसे ढून तो लेता है पर जाते-जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आये तो एजी उस पर बहुत ही गुसा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटीयों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहां में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और डर दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जाओ ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दूसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंद थी उसने जाओन को हतकड़या पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे अगर आपको एकस्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीज़ेगा वे बहुत सारी मुवीज लेकर राध रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े और बेल नुटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिएगा हम फिर से में लेंगे और एक निमुई के साथ दबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे